नेपाल भारत को हिस्सा न भायर, भारत नेपाल को हिस्सा भायको, भारतिय पत्रकार को दावी, नरेंद्र मोधी को भायो निन्द्राहराम, शिक्किम उत्राखंडर, दार्जलिंग नेपाल लाई ततकाल फिरता गर्ना आग्रह, काठमडो का मियर बालेन शहर धरान का मियर हरका सामपांगले नया पाटी स्थापना गर्ना लागेको गोप्पि समाचार बाहिर यो, रबी लामी छाने को पाटीलाई पनी जड का दिनसक्नी आशंका, आगामी बर्षा रूस ले सात ओटा अंतर महादेशिये बलैस्टिक मिसा पची मातरी इवक्रेन संग शान्ती बार्ता गर्नी रूस का राष्टपती पूटिन को गोशना, आगामी बर्षा को राष्टपती चुनाब मां अस्ताशेब गर्न खोजने कुने पनी देशलाई नचाडनी दिये चेतावनी, गाजामा बंधक बनेका तिन इजराइली ना पचीन का मंत्री लिए दिये ग्रिन सिग्नल, नमस्कार पहते हैं कि नेपाल भारत का हिस्सा था, इतिहास की बाद करें तो राजा भारत के समय में भारत का राजय गन की शेत्र में था, भारत नेपाल का हिस्सा था सथे उनली नेपाल का भुबागरू सिकिम दारजलिंग कुमाउं गडवल, दिहरादुन लगायत का भुबागरू भारत ली शत्थे को धरातल मा टेकेर, तद काल नेपाल ला फिरता गरनों पर नी बताय काचन आपने थंबनेल में जो देखा वर सही था, ये घलत बयान नहीं है, मैं तथ्य कहूंगा, देखिए मुझे भी दुख है कि मुझे इस बारे में बात करनी पर रही है, जब भारत नाम का कोई देश नहीं था, तब नेपाल था, देखिए सच बोलना चाहिए और सबको पहच जूट सच से कितना आगे निकल जाएगा, पर मुसल्मानों का शासन था, यहां तक कि जब औरंग जेब के राजा अभूर ने भारत पर शासन किया था, नेपाल उनके शासन के अधीन नहीं था, जब औरंग जेब शहीद हुआ, हिंदू अपना धम बचाने के लिए नेपा आए, नेपाल में मुसल्मानों का शासन नहीं था, अब बात करते हैं ब्रिटिश काल की, जब अंग्रेज भारत आये तो यहां हजारों राज्य थे, मध्यप्रदेश में सकणों राज्य थे, रास्थान यूपी बिहार महराश्टरच दक्षिन भारत, कोई एक राज्य नह उन्होंने अपने सौदों के कारण भारतियों को गुलाम बनाया, लेकिन उस समय राजा प्रित्वी नारायन नेपाल में थे, उन्होंने अपने लोगों को गुलाम नहीं बनने दिया, यहां छोटे-छोटे राज्य भी थे, 22-24 राज्य थे, उन्होंने उन राज्यों को ए सुभाष चंद्रबोस, अजय सिंग समेत कई लोगों ने बलिदान दिया, जब हंग्रेज भारत छोड़ कर गए तो उन्होंने ये नहीं कहा कि हम भारत छोड़ देंगे, वे अभी भारत छोड़ कर चले गए, महात्मा गांधी ने इंगलेंड का जंडा उतार कर पहली बार द अधिक पुराना था, जब नेपाल नाम का एक देश था, भारत पचतर वर्षों तक भारत का एक सामराजय था, आप कैसे कहते हैं कि नेपाल भारत का हिस्सा था, इतिहास की बात करें तो राजा भारत के समय में भारत का राजय गण की शेत्र में था, भारत नेपाल का हिस् स्वोतंत्र उमेद्वरी बाट चुनाप जितेका मेर दोई बालेंद्र शहा बालें रा हरक शामपांग मिलेर नया राजनितिक दल गठन गर्न लागेको चर्चा सुरू भायको छा बिहीबार काटमंडोमा मेर शहा संग भेट गरे पची मेर शामपांगले दियेका अभिभेक्ती हरूली उनिहरू पाटी खोलनी तयारीमा लागेको संकेत दियेका हुन शोतंत्र लवरू चिन्नमा चुनाव लडेर इस्थानिय सरकार को नेत्रितोमा पूगेका शहा र शामपांग बेच बिहीबार बिहान काटमंडोमा एक घंटा शल्फाल भायको थिव उग्त भेट पाची शामपांगले फेश्बुक मा तस्विर राखती लेखेका छन जीत हुन्च करांतिको संके नमान आमी जन विशाल बन्छाउं धन्दै नमान एस पाची शामपांगले औरको स्टाटस लेखे अतार नगर नु नया शक्ती निर्मान हुने छा शुक्रबार जन शामपांगले प्रस्ट भाषामा शोधे का छन एदी हमले राजनेतिक दल खोलेर अगी बढ़न चाहिव भने कुक असले शाथ दिन हुन्चा रूसली सन देहजार चमपिसमा शात ओटा अंतर महादेशी मिशाइल प्रचेपन गरनी रननितिक योजना बनायको रूसी मिशाइल फोर्षर का रननितिक कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल सर्गय कारा कायवले शुक्रबार बतायका छन रूस बाटो प्रकाषिद रेड स्टार शंगको अंतर बार्तामा कारा कायवले पछलो पांच बर्षमा रूसी सनाले प्रचेपन तथा तालिम का निम्ति 20 भंद बढ़ी मिशाल प्रचेपन गरेको बतायका छन कारा कायवले उनेर बर्ग छेत्रको यासनी प्रवाधार प्रियोगरी प्रचेपन गरी येको बताउंदै आउधू बर्ष थप शात ओटा प्रचेपन गरनी योजना रहेको उनले ख गरे रूस तथा समेक्त राजी अमेरिका बेच अंतरदेशे मिशाल र प्रण डूबी हरू प्रचेपन को योजना का बिशेमा शुचना आदान प्रदान जारी रहेको कारा कायवले बताए उनका अनुसार रूसर अमेरिकाले एक अरकालाई प्रचेपन को बिशेमा एक दिन अगिनाई जानकरी प्रधान गरनी प्रचलन रहेको उछा शुचनाले प्रचेपन को मिती इस्थान तथा हतियार को प्रभाब को बारेमा संकेत गर छा उक्रेणली नेपाली युबा हरूलाई रूसी सेनामा नपठाउन आगरहा गरेको छा उक्रेणली सेनामा भरना हुना जानी कारियो ततकाल रोकन नेपाललाई आगरहा गरेको हो नया दिल्ली में रहेको यूक्रेन को दोतावासले हमिलाई नेपाली युबा रूसी सेनामा भर्ना हुना जानी गतिविधी ततकाल रोकना आगरहा गरेको छा सुरोतले भनियो नेपालर यूक्रेन बीच महित्रिपूर्ण सम्मंधर रहेका कारण एस्ता गतिविधी नरोकिये सम्मंधमा चीशोपना बढ़ने तरफापनी यूक्रेन को दोतावासले शतरक गरायको सुरोतले जनायको छा रूस यूक्रेन यूद्ध सुरो भाय पछे ठूलो संख्यामा नेपाली रूसी सेनामा भरना भायको अनुमान गरी एको छा पर राष्ट्र मंत्रालाई अंत्रगतकु कॉंसुलर शिवा विभाग मां मात्र तीस जनाका परिवारली रूसी सेनामा रहेका आफना अफंतलाई उद्दार गरी फर्कावन आबेदन दियेका छन। रूसी उग्रेन युद्दमा हाल सम्मा छोजना नेपाली मारियेका छन। मारियेका शबै रूसी सेनामा कारी रत्धिया। परराष्ट मंत्रालाई ले हालै मात्र नेपाल के लागी रूसी राजदुत ले बोलाई नेपाली ले सेणामा भर्ति गर्णे कारियर वखन र भर्ति भायकालाई ततकाल फिरता पठावना भानेकुछ इसे विशेलाई लेहरा मंत्रालाई ले रूस ले कुटनेतिक नोट पन पठायको छाब रूसी राष्टपती भलादमिर पूटिन ले रूस आफनो लक्षे मा फुगे पच्छे मात्र यूक्रेन संग शांती भारता शंभव हुनी बतायका छन उनले यो उदेश्चे परिबर्तन न हुनी पनी बतायका छन राष्टपती पूटिन ले फेबरवरी 2022 मा उग्रेन विरुद्ध यूद्ध सुरुघrait पचे पहलो पटक ठोलो पत्रकार सम्मिलन लाई समभधन गर दे थिया इस पत्रकार शम्मिलन मा राष्टपती पूटिन ले पत्रकार बहें कि रूसी जन्ता का प्रस्ण को प्रतक्षी फोन मा जवाफ दिये का थिये। गतबर्ष राष्टपती पूटिन को प्रशाशनली यो बार्षिक पत्रकार सम्मिलान आयोजना गरेकु धियान। एस पत्रकार सम्मिलान मा पूटिन ली आफनो अधिकाम्ष समय उक्रेन मा जारी विशेश शैन्नी अभ्यान लाई जोड दिया। रूसको सार्वभम्षत्ता मा जोड दिदै पूटिन ले भनी यो बिना हमरो देश को अस्तितो सम्भव छैना। उनले रूसको अर्थातंत्र युद्ध को समय मा बली रहेको बतायका छन। उनले हाल युक्रेन मा 6,07,000 रूसी सैनिक लडी रहेको बताये। गत बर्ष तीन लाख स्वैनिक सिवा का लागी आभान गरी यकूर 4,06,000 जना स्वैच्छाले स्वैनिक सिवा मा योगदान पुरियोंन अगी बढ़ेको पनी उनले दाबी गरे। यस्ताई आगामी बर्ष को निर्वाचन मा बिदेशी हस्ता छेब भायमा यसको बिरुद्ध मा रूस ले कठूर कदम लेनी रूसी राष्ट पते भलाद मेर पूटिन ले बतायका छन। उनले विपक्षे नेताहरूले विदेश मा रहेर आफु बिरुद्ध निर्वाचन अभ्यान चलावन सक्ने सम्भाव नालाई संक्यत गरदाई विदेश मा बसी सोदेशी अभ्यानलाई प्रभावित पार्न खोजनी जो कुही पनी रूसी कानुन को कटगरामा उभिनु प सार्व भम्मिक्ता रा आफनो भविस्य रोजनी अधिकार को रच्या गरी रहेका छाँ। हम्रो देश मा शक्तिको स्रोत केबल रूस का जनता मात्र हुन। गता बर्षा उक्रेन को योद्ध भूमी मा पश्यमा पर्ति बंध र अशफल ताको सामना गर्ण परेका पूटिन संद्वेजार्तियाश को अंतेमा थाप उत्षाहित देखिया का छन। पचलो समय बहु चर्चित यूक्रेनी प्रति आक्रमन ली रूसी रेखारू तोड़न असफल भायको छा। और्था बेवस्ता सुधार भाहिर है को छा। राखीब को लागी पश्यमी समर्थन कमज़र भायको देखिया छा। अमेरिके कंग्रेस रा यूरोपेली स्वंग मा नया शाहिता कारेके महरू रोकिया का छन। पूटिन ले पचलो समय यूक्रेनी स्वयनिकलाई कोई दीका रूप मा पक्राव गर्ने क्रम वात्ते बढ़ेको बतायका छन। गता हप्ता उनले मार्च दुहेजार चमबिस को चुनाप में पांचव कारेकालक लागी रास्टपती पदका लागी आफुले उमेद्वारी दिनी गोशना गरेका थिये। प्रभाव शाली विपक्षी नेताहरू जेलमा रहेकाले लगभग 25 बर्ष सत्तामा रहेका पूटिन लाई आफनो बिजय यात्रा सहज बने कुछात। बिशेशगरी ब्रस्टाचार बिरोधी अभ्यान करता एलेक्षी नाभालनी लगायत अधिकाम्ष प्रमुख रूसी विपक्षी नेताहरू जेलमा थुनियेका छन। वा निर्भाशित जीबन बिताई रहेका छन। गाजामा हमास को बंधक में रहेका तिन इज्रैली नागरेक इज्रैली सेनाबाटाई मारियेका छन। गारिले भने काछन। शेनाले ततकालाई गोली चलायो रा उनिहरू मारिये। इज्रैली सेनिकले इस घटनाप्रती पस्था ताप गरेको अगारिले भताये काछन। उनी हरुलाई अक्टोबर सात्मा हमासले बंदी बनाएर गाजा पुर्या आयको थियू इज्राइल का प्रधान मंत्री बेंजामिन नेतान्याहुले तेसलाई असह निया दुखत घटना भनेका छन। बार लुम्बिनिमा भेट गरदै बुद्ध को जन्म इस्थल लुम्बिनिको विकासमा शहकारियो बुद्ध शिच्याको प्रवर्दन संगाई लुम्बिनिको प्रेटन प्रवर्दन भारे छल्फल गरेको बतायका छन। जानकरी दिये। इस्था निर्देशक ग्यानिन राई नेपाल चिन मैत्री शमाज लुम्बिनिका देचे नारेंट प्रशाद शापकोटा लगायत को उपस्थिती रहायको थियो। इने खबर शंगई ग्रेटर नेपाल टी भीले तयार पारेको रास्टिये तथा अंत्रास्टिये शमाचार हरुको शंगालू ग्रेटर निूज को शमाई शक्किये को छा। परतेक पल का ताजा अपडेट को लागी हामी तफायको माज मछाऊं तब सम्मको लागी मलाई पनी आग्या दिन हूस नमस्कार।